नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel talk with Hemraj में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश में panchayat sahayak accountant computer data entry operator की भर्ती के लिए 58,189 पदों की जो भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है, आप उसका फॉर्म कैसे भर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि यदि आप मेरे चैनल पे नए हैं तो please like, share and subscribe करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको इस एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड कर लेना है। तो दोस्तों, आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, तो मैं इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप वहां सिंपल सा क्लिक करके इसको डाउनलोड कर सकते हैं, या आप इसे अपनी नज़दीकी पंचायत में भी जाकर आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को प्राप्त कर सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करने के बाद आपको यहाँ पास अपनी फ़ोटो चिपकानी है। फिर यहाँ पास आपको आवेदक का नाम यानी आपको अपना नाम लिखना है। आपके 10th की मार्कशीट में जो भी आपका नाम हो वो आपको यहाँ पास लिख देना है। फिर यहाँ पास पिता एवं माता का नाम लिखना है। तो सबसे पहले आपको अपने पिता का नाम लिखना है, फिर और करके अपनी माता का नाम यहाँ पास लिख देना है। फिर आपको यहाँ पास जन्मतिथि लिखनी है, जो आपके 10th की मार्कशीट में हो वो आपको यहाँ पास लिख देनी है। अब आपको यहाँ पास उम्र लिखनी है, वर्ष, महीने और दिन में। तो दोस्तों आप इसे कैसे लिख सकते हैं, तो चलिए वो देख लेते हैं। तो दोस्तों, एज कैलकुलेट करने के लिए सिंपल सा आपको गूगल क्रोम में जाकर एज कैलकुलेटर सर्च मारना होगा। तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। जो फर्स्ट वेबसाइट आपके सामने ओपन होगी आपको उसमें सिंपल सा क्लिक कर देना है। तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको यहाँ पास आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ पास भरनी है। तो जैसे मेरी है नवंबर, फिर है 29, यहाँ पास आपको भर देनी है जो भी आपकी यहाँ पास डेट ऑफ बर्थ है। ओके, फिर यहाँ पास आपको भरना है 1 जुलाई। 1 जुलाई आपको यहाँ पास सिलेक्ट कर देना है 2021 और यहाँ पास कैलकुलेट में क्लिक कर देना है। तो ये देखिए 22 साल 7 महीने 2 दिन, तो इसको जाकर वहाँ सिंपल सा आप लिख दीजिएगा।
ओके, तो कुछ इस प्रकार आप एज कैलकुलेट कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्र वर्ष महीने और दिन में भरने के बाद आपको यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट करना होगा कि महिला है, पुरुष है या अन्य है, वो आपको यहाँ पर लिख देना है। फिर आपको यहाँ पर श्रेणी सेलेक्ट करना पड़ेगा, SC है, ST, OBC या जनरल है, आपको यहाँ पास भर लिख देना है। फिर आपको यहाँ पास जो आपका पता है वो आपको यहाँ पास लिख देना है। फिर आपको यहाँ पास मोबाइल नंबर देना है, जो भी आपका मोबाइल नंबर है वो यहाँ पास भर दीजिए। फिर यहाँ आता है शैक्षिक योग्यता। तो शैक्षिक योग्यता में फर्स्ट क्रमांक आपको देना है 10th का। फिर यहाँ पास 10th आपने किस वर्ष कंप्लीट किया, फिर आपको किस बोर्ड से कंप्लीट किया वो यहाँ पास लिखना है। फिर आपको 10th में जितने भी विषय थे उनके नाम यहाँ पास लिख देना है। श्रेणी किस श्रेणी में आपने पास की, फिर यहाँ पास आपको परसेंटेज लिख देना है कि आपके 10th में कितने परसेंटेज थे। फिर आपको सेकंड देना है 12th। फिर यहाँ पर परीक्षा उत्तीर्ण का वर्ष आपने 12th किस वर्ष पास किया, फिर यहाँ पर बोर्ड का नाम लिखना है और 12th में आपके जो भी विषय थे उनको यहाँ पास लिख देना है। किस श्रेणी में पास की, फिर यहाँ पास प्रतिशत आपको लिख देना है। फिर तीसरा आता है आपका ग्रेजुएशन है, यदि आपका कंप्लीट है तो आप यहाँ पास दे सकते हैं, ग्रेजुएशन कंप्लीट नहीं है तो आप इसको छोड़ दीजिए। ग्रेजुएशन यदि कंप्लीट है तो परीक्षा का नाम, परीक्षा किस वर्ष कंप्लीट किया, फिर यहाँ पास श्रेणी और यहाँ पास प्रतिशत दे दीजिएगा। ओके, फिर यहाँ पास कार्य का अनुभव पूछ रहा है कि यदि आपके पास वर्क एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पास वर्ष में अंकित करेंगे, जैसे 2016 से 2018 के बीच का मुझे वर्क एक्सपीरियंस है तो वो यहाँ पास आप ऐसे लिख दीजिएगा। फिर आपको यहाँ पास साइन करना है। ओके, फिर जो भी आपसे यहाँ पास डॉक्यूमेंट्स मांगे गए हैं उनको अटैच करके आपको अपने नज़दीकी पंचायत में दे देना है। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों कि आपको इसके साथ कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स जो है तो अटैच करना है। तो सबसे पहले नंबर पे आता है आधार कार्ड या पैन कार्ड, इन दोनों में से जो भी है आपके पास उसको अटैच कर दीजिए। दूसरे नंबर पे आता है कास्ट सर्टिफिकेट। यदि आप OBC, SC, ST category से बिलोंग करते हैं तो आपको कास्ट सर्टिफिकेट की फोटोकॉपी अटैच करनी पड़ेगी। फिर तीसरे नंबर पे आता है निवास प्रमाण पत्र। निवास प्रमाण पत्र की फोटोकॉपी आपको अटैच करनी पड़ेगी। फिर चौथे नंबर पे आती है 10th की मार्कशीट की फोटोकॉपी। पाँचवें नंबर पे आती है 12th की मार्कशीट की फोटोकॉपी। छठवें नंबर पे आती है यदि आपने ग्रेजुएशन भी यहाँ पास भरा है तो उसकी यहाँ पास भी फोटोकॉपी आपको अटैच करनी पड़ेगी। तो ये कुछ महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट्स रहे जो आपको यहाँ पास अटैच करना पड़ेगा। तो दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe करना ना भूलें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।